हेलो एवरिवन, वेल्कम तु मैं चैनल हेलो फ्रेंद्स, आज हम पढ़ेंगे टैंस, जिसे हिंदी में काल कहते हैं आशान भाशा में कहें तो टाइम यानी समय हम जन्रली तीन समय में जीते हैं प्रेजेंट यानी वर्तमान, पास्ट यानी भूतकाल और फ्यूचर यानी भाविश्यकाल, जो समय हम जी चुके हैं यानी बीच चुका है, वो होता है हमारा पास्ट यानी भूतकाल जो समय हम जी रहे हैं, मतलब जो समय अभी जारी है वो होता है प्रेजेंट यानी वर्तमान काल और जो समय हम जियेंगे यानि जो समय आनेवाला है वो होता है future यानि भाविश्यकाल इन तीन कालों के इलावा और कोई भी चौता काल एग्जिस्ट नहीं करता है लेकिन हाँ इन तीन काल के चारचर भाग और होते हैं इनने चार-चार भागों में और विवाजित किया जाता है यानि ये टोटल हो गई 12 टेंस जिनने हम इस वीडियो में पढ़ेंगे टेंस यानि काल जो काल होता है उसका यूज किया जाता है एक टाइम को दर्शाने के लिए कि जब कोई घटना घटी थी जब कोई एक्शन हुआ था उस टाइम समय क्या था क्या ये प्रेजिन में था पास्ट में था या फ्यूचर में था और साथ ही टेंस का यूज किया जाता है कि वो कारे वो एक्शन कितना कम्प्लीट हुआ था इनको भी हम चार पार्ट में और डिवाइट करते हैं जो है इनडेफिनिट, कॉंटुनियस, परफेक्ट एंड परफेक्ट कॉंटुनियस यह जो चारों पार्ट से हैं यह सब डिवीजन है इन तीनों पार्ट के तो मतलब ही हो जाते हैं 12 टेंस जिसको हम इस वीडियो में पढ़ेंगे सबसे पहले इनडेफिनिट पॉर्शन खत्म करते हैं फिर कॉंटुनियस पॉर्शन और प्रेजन पास्ट फूचर देन परफेक्ट पॉर्शन और परफेक्ट कॉंटुनियस पॉर्शन इनका जाना बहुत जरूरी है क्योंकि इंग्लिश क्रैमर में या फिर इंग्लिश स्पीकिंग में सबसे जो बेस फॉर्म होती है वो टेंस की होती है अगर आपके पास टेंस की अच्छी खासी जानकार ये दिन इट विल बी इजी फॉर यू टू अंडरस्टेंड इंग्लिश इंग्लिश समझने में बहुत ज़दा आसानी होगी और आप कुछ वर्ड सीख भी सकते हैं टेंस की मदद से कुछ बोल भी सकते हैं इंग्लिश में शुरू आती स्टेज में वैसे टेंस समझने से पहले हमें ये भी जानना है कि स्ट्रॉक्चर कैसी होती है जैसे हमने हिंदी में कहा राम खाना खाना खारा है तो इसकी इंग्लिश होती है राम is eating food लेकिन दोनों भाषा में sentence structure बिलकुल अलगे जैसे हिंदी भाषा में राम subject है खाना object है, खारा है, वर्ब है तो इसका structure कहा है subject, object, वर्ब लेकिन इंग्लिश लेंग्वेज में इसकी इंग्लिश जो होती है राम is eating food, तो राम इसमें subject है is eating verb, where food है, object तो इसका sentence structure होता है subject, verb, object तो इस तरह से दोनों भाषा में subject, यह जो sentence structure है यह बिलकुल अलग है तो इस वेरी रिली इंपॉर्टेंट फॉर यू that you should know the real, the right sentence structure कि हमारी English language में, हमारी Hindi language में कैसा sentence structure होता है, कैसा हम उसे follow करते हैं अब देखते हैं कि present, past and future क्या होते हैं जो present tense होता है, वो इंडिकेट करता है कि जो घटना है, जो action है, जो work done है वो अभी present में है, वो अभी हो रहा है, right now और speaker से जो बोल रहा है, जो लिख रहा है, उसे related है past क्या होता है, a tense expressing an action that has happened before or a state that previously existed past tense वो होते हैं, जो express करते हैं कि जो कोई काम है, जो action है, वो पहले कभी हुआ था या फिर ऐसी state जो पहले कभी exist करती थी, ठीक है लेकिन अब नहीं करती, अब वो काम हो चुका है future the event described by verb as not happening happened yet, but expected to happen in the future future वो होते हैं, जो यह describe करते हैं कि जो अब हमारा काम है, वो अब ही complete नहीं हुआ है और नियरली future में कभी हो जाएगा अब देखते हैं, उनके subdivision parts को indefinite, continuous, perfect and perfect continuous so what is indefinite, time is not definite, denotes its simplest form जो यहाँ पर indefinite tense होते हैं, जितने भी present indefinite हो, past indefinite हो, future indefinite हो तीनों में time होता है, जो definite नहीं होता ठीक है, और यह जो होती है, इन 12 tenses में हर एक बहुत ही simplest form है indefinite tense, जैसे I think, मैं सोचती हूँ, I thought मैंने सोचा, I shall think, मैं सोच हूँगी तो इस तरह से हमने किस एकी sentence को 3-3 tenses में convert कर दिया, यह होता है, indefinite continuous tense, which denotes that an event is still continuing or not completed so far continuous tense होता है, वो डिनोट करता है, कि जो action है, जो work done है, वो अभी भी हो रहा है मतलब start हो चुका है, लेकिन continue भी है, और अभी तक complete नहीं हुआ है not complete so far, अभी इसको भी देखते हैं, हम tenses में बदल के I am thinking, मैं सोच रही हूँ, I was thinking, मैं सोच रही थी, I shall be thinking, मैं सोच रही होंगी मतलब tense ही change हुआ है, कि समय कब होगा, यह हमने change कर दिया, कि अभी होगा, पहले होगा, या बाद में होगा लेकिन continuous, मतलब वो काम जारी जरूर रहेगा, जब हम बोलेंगे, it was not completed यह एक दम complete नहीं हुआ होगा, यह continue होगा जारी रहेगा, number three है हमारा perfect tense, which denotes that the event is in a completed or perfected state perfect tense जो होते हैं, वो यह denote करते हैं, कि जो काम है, जो event है, वो complete हो चुका है वो पूरा हो चुका है, वो पूर्ड हो चुका है, ठीक है, complete हो चुका है, जैसे I have thought, मैं सोच चुकी हूँ I have thought, मैंने सोचा था, I shall have thought, मैं सोच चुकी होंगी ठीक है, इन तीनों tenses में again tense change हुआ है, अभी सोच चुकी हूँ, पहले सोच चुकी थी, या आगे सोच चुकी होंगी लेकिन, at the time of speaking, ये काम पूरा हो चुका है, ये एकदम perfect state में है, एकदम पूरा हो चुका है, ठीक है, कोई जारी काम नहीं है, कभी अभी नहीं हो रहा है, पहले हो चुका है, ठीक है, complete है ये, perfect continuous tense, perfect continuous tense, वो tense होते हैं, जो बताते हैं, जो denote करते हैं, कि जब कोई काम जारी है, वो कब शुरू हुआ था, ठीक है, जो काम अभी जारी है, लेकिन, कब शुरू हुआ था, कब से शुरू हुआ था, जो काम है, जैसे, मैं सोच, मैं सुबह से सोच रही हूँ, I have been thinking since morning, मैं तो बैसे सोच रही हूँगी, I shall have been thinking since morning, so this is how we make perfect continuous tense, तो इस तरह से perfect continuous tense बनता है, और ये डिनोट करता है, कि कोई event जो काम हुआ है, जो action हुआ है, वो कब स्टार्ट हुआ था, ठीक है, जब समय दे रखा हो, जब कोई event स्टार्ट हो, कोई event कांटीनी हो, कोई काम जारी है, तो उहां पर time दे रखा हुआ हमें, वो होता है perfect continuous tense, okay, now each type of tense has following three types of sentences, अब हमारे पास जो 12 tenses हैं, उनके three type होते हैं sentences के positive tense, negative sentence और interrogative sentence, जो positive है, उसे हम affirmative sentence ही बोलते हैं, जिसका मतलब होता है, सकारात्मक, negative sentence होते हैं, नकारात्मक, और interrogative sentence होते हैं, प्रश्न वाचक, सकारात्मक, एकदम simple होते हैं, नकारात्मक, जिसमें not हो, प्रश्न वाचक, जिसमें हम प्रश्न पहुचते हैं, अब देखते हैं, हमारे 12 tenses में number one tense, which is present indefinite tense, in presence indefinite, simple, जिसमें present indefinite tense को हम present simple भी कहते हैं, क्योंकि indefinite का मतलब भी simple होता है, the action is simply mentioned and there is nothing said about its completeness, It is used to express an action which happen on a regular basis जैसे कि मैंने अभी इंडेफिनेट की वो डेफिनेशन बताई थी मतलब है ताइम जो होता है बिलकुल भी डेफिनेट नहीं होता तो प्रेजेंट इंडेफिनेट की डेफिनेशन है कि जो एक्षन है जो घटना हमें दी गई है मेंशन है उसके बारे में इसकी कमप्लीटनेस उसकी पूर्णता के बारे में कुछ नहीं कहा गया है कि वो कमप्लीट होगी कब शुरू हुई थी और ये एक ऐसा एक्षन है प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस को वहाँ उस करते हैं कहां पर हमें बताना हो कि ये कम रोज होता है ठीक है रहे बेलागलर बास करोदेश पर परेजेंट इंडेफिनेट टेंस की पहचांड क्या होती है ? कि ही Якप एस ते हों आदी शब्स आईं वे प्रेजश इन्डेफिनित टेंसे से बिलॉंग करते हैं ठीक है जिन हिंदी के उन्त में यह ता हैATE कि देह आते हैं अब देख़ें कि इसकी आफ की सेंटन्स का रोल subject पिलस verb की first फόर्म प्लस S I A E S Ploस subject subject वर्ब की first form यानी base form फिर S I A E S Ploस object आपको मैं बतादू की subject की अनुसार हम यहाँ पर denote करें los फार्म होगा कि वर्ब की first form के साथ S लगना है, एs लगना है लगना है कुछ नही लगना सिर्व वर्ब की first form लगनी है, तो subject है जैसे plural तो हम वब की first form लगाएंगे लेकिन अगर subject है singular तो हम S ये E S लगाते हैं वब की first form के साथ For example, मैं उसे रोज बढ़ाता हूँ I teach her daily So I is a plural I जो है वो subject plural है तो हमने यहाँ पर सिफ teach लिखा है Teach her daily Where हर बात मैं मुझसे परामर्श करता है He consults everything with me Now यहाँ पर ही वह है singular subject है और हमने consult के साथ S का यूज किया है Base form के साथ S का यूज किया है देखाना हमने कैसे sentence बनाए subject वब की first form के साथ S ये E S फिर जो भी है rest of the sentence मैं उसे भली भाती जानता हूँ I know him very well हम स्कूल इखटे जाते हैं We go to school together ठीक है तो यह ऐसे tenses हैं जो regular basis पे होते हैं और जैसे I teacher daily मैं उसे रोज पढ़ाता हूँ यह regular basis है हम रोज स्कूल इखटे जाते हैं We go to school together अब देखते हैं इसका negative subject plus do your does plus not plus verb first form plus object in present indefinite negative sentence do not and does not is used before first form of verb does come only when subject is third person or singular otherwise in all case do is used जब हम present indefinite tense का negative sentence बनाते हैं तो उसमें काफी changes होते हैं जैसे subject लगाते हैं सबसे पहले फिर do not यह does not यह subject पे depend करता है कि do not लगाना यह does not लगाना है अगर subject plural है तो हम लगाते हैं do not अगर subject singular है या फिर third person है ठीके जैसे he, she, it तो हम लगाएंगे क्या does not यहाँ पर verb की first form ही लगती है यह सिफ affirmative sentences में लगते हैं present indefinite के और फिर object जब हम sentence में present indefinite tense में does का use करते हैं ठीके? क्योंकि does का use करते हैं singular tense के साथ सिंगिलर के साथ हमने क्या पढ़ाता है S E A E S लगती है तो वहाँ पर हम S E A E S इस लिए नहीं लगाते हैं क्योंकि जो base form है वो है इसकी do और do के बाद हम E S जोड देते हैं does बन जाता है और इसके बाद हम किसी word में S E A E S नहीं जोड देते हैं बच्चे शोर नहीं करते हैं Children do not make a noise मुझे आपका विहवार पसाद नहीं आता है I do not like your behavior मैं काम से जी नहीं चुराता हूँ I do not shrink work शेर घाष नहीं खाता है Lion doesn't eat grass रजनी शनिवार को office नहीं जाती है रजनी ड़स नहीं गो टो office on Saturday सो इसको बनाने का नियम था subject फिर do or does not फिर verb की first form then object यहां पर हमने again जो singular है उसके साथ as or es का use क्यों नहीं किया क्योंकि singular के साथ हमने लगा है does not और does मैं जो है do based form उसके साथ हमने es का use कर दिया इसलिए अब किसी भी verb के साथ हम as or yes का use नहीं करेंगे so this is how we make present indefinite tense के negative sentence negative के बाद बारी आती है interrogative sentence की interrogative में हम हमेशा दो टाइप की interrogative होते हैं पहले interrogative होते हैं जो क्या से शुरू हो ठीक है क्या से शुरू है तब भी हम question पूँच रहे हैं और दूसरा interrogative होता है जब sentence के बीच में अगर कोई question word आई जैसे क्यों कब कैसी सबसे पहले देखते हैं first type of interrogative जब sentence क्या से शुरू हो इसका rule होता है do or does plus subject plus verb की first form plus object then question mark तो यह जो क्या से शुरू होते हैं उनके लिए हम English में use करते हैं do or does again subject पे depend करता है do किसके साथ लगाना है does किसके साथ लगाना है फिर subject फिर बाव की first form then object and then question mark जैसे क्या वे अपनी पत्नी को मारना चाहता है does he want to kill his wife तो does हमने लगाई है he के according ही है एक subject singular इसलिए हमने does का use किया फिर want to kill his wife then question mark क्या वर्षा रितु में रोज बर्षात होती है does it rain daily in the rainy season क्या वे मुझे दूर नहीं भागती है does she not run away from me क्या शुबी रोड पर कार चलाती है does should be drive car on road तो हमने जो singular subject है उसके साथ does का use किया है first subject then verb की first form again you know the reason and then object अब अगर बात करें interrogative second type की जैसे कि मैंने कहा कि हां पर वाकि के मद्द्ध में जैसे سिख शख हमेज़ साथ का समर्थन क्यों करते हैं तो यहां पर क्यों जो है वो है एक प्रेस्ण वाच्थलों जो एक मद्ध्ध में उस उद्ध हुआ है इनको बनाने के लिए नियम होता है question word जो भी है sentence में if it do or does then subject plus verb की first form then object and question mark तो हम इसकी English बनाएंगे why do teachers always support है लड़कियां गपशप करना क्या हो पसंद करती है why do girls love to gossip यहां पर जो हमारा question word है वो है why जिसको हमने सबसे पहले लगाया फिर आती है हमारी helping verb है auxiliary verb है auxiliary verb है हमारी यहां पर do जिसको हमने use किया है girls की यहनी subject की according जो है plural then love to gossip फिर उसकी बात मुझे गरीब लड़के की मदद करने की क्या है शकता है what do I need to help the poor boy वह बहुत महनस कैसे करता है how does he work very hard now in सभी examples में सबसे पहले जो question जो हिंदी example है उनके बीच में आया है question word प्रश्नवाजक शब्स जिसको हमने English में सबसे पहले लिखा है उसके बाद हमने लगाया है do or does जो subject की according जो subject पर उपर depend करता है ठीके फिर आए verb की first form then object and question mark यह होगा interrogative के दो टाइप की sentences present indefinite tense के बाद बारी आती है past indefinite tense की it is used to express an action that is just completed or just happened normally a short time before speaking time of action is not specified but it makes a sense that action is just completed like जो past indefinite tense होते हैं वो यह express करने के लिए यूज किये जाते हैं कि जो घटना है जो event जो action है वो अभी अभी complete हुआ है बिलकुल अभी अभी जब हमने बोला है उससे थोड़ी ताइम पहले थोड़ी समय पहले time of action is not specified again जैसे मैंने बता है indefinite में time जो होता है definite नहीं होता specified नहीं होता लेकिन यह जो past indefinite tense के जो tense होते हैं वो इतना sense बनाते हैं it makes a sense कि उससे यह पता चल सके जो action है जो काम है बस अभी complete हुआ just before the time of speaking definition के बाद देखते हैं इसकी पहचान so jन हिंदी वाकिओं के अंत में e, e, tây, tte, tate, tata, yai, yi, yi ये आदी शब्द आते हैं वो tenses past indefinite tense से belong करते हैं तORissen आए जिन हिंदी वाकिओं के अंत में ये e, e, t tat, tate, tata, आदी आए तो वहाँ पर समझ लेना कि ये past indefinite tense का है और अब यहां से हमें इसके rules apply करने शुरू कर देने है अब बात करें अगर इसके affirmative rule की तो rule है subject, verb की second form than object यह होता है इसका rule subject, verb की second form and object यहाँ पर यह depend नहीं करता है कि subject अगर singular है या plural है तो हम verb की second form लगाएंगे या नहीं लगाएंगे बिलकुल नहीं सबसे पहले हमें subject लिखना है फिर जो क्रिया है जो verb है उसकी second form लिखना है और फिर object यह हमारा rule है बस जैसे वह अपनी पत्नी का नाम भी भूल गया He forgot even the name of his wife He forgot, okay He forgot फिर जो rest of the sentence है वो लिख दो मैंने लंदन में समय का सदोपियो किया I made good use of time in London कल रात में बहुत गहरी नीच सोया I slept very soundly yesterday night उसने लाल चाता हमेशा अपने पास रगा He always carried red umbrella with him This is how we made the past indefinite tense इस तरह से हम past indefinite tense को बनाते हैं जो भी subject होता है उसे लिख दो चैही हो चैह I हो यानि singular हो चैही plural हो और फिर उसके बाद हमें लगानी है verb की second form second form past form लगानी होती है verb की फिर उसके बाद जो object है फिर जो rest of the sentence है जो भी है हम उसको लगा देंगे यह होता है affirmative sentence का rule अगर बात करते हैं negative की तो यहाँ पर हम एक auxiliary verb को जोड़ते हैं जैसे हमने present indefinite में जोड़ा था do does को ठीक है यहाँ पर क्या होता है subject plus did not plus verb की first form and object सबसे पहले subject उसके बाद हम लगाएंगे did not did not फिर verb की first form and then object अब जब हम did not का use करेंगे तो verb की second form का use नहीं होगा okay verb की second form का use नहीं होगा हम use करेंगे verb की first form का reason क्या है मैं बताती हूँ क्योंकि जो डू होता है वो होता एक base form उसकी फिर second form होती है did तो did पहले से ही second form होगई do की तो इसलिए हमें verb की second form दोबारा लगाने की जरूरत नहीं होती है इसलिए हम did not plus verb की first form लगाते हैं अब देखते हैं इसके examples उसने मेरी तारीफ नहीं की he did not appreciate me जो सबसे पहले subject है उसको लगाओ फिर जो हमारी वर्ब है जो हमारी helping verb है auxiliary verb did not फिर वर्ब की first form अगें यहां पर हमने appreciated नहीं appreciate कियो है क्योंकि हमने did not का use कर चुके हैं इसलिए verb की first form का use होगा उन्होंने हमारा बड़ा सौगत नहीं किया they did not give us a warm welcome give us a warm welcome ठीक है give का use है जो first form है instead of using give मैंने साब को नहीं मारा I did not kill the snake कुटे नहीं काटा the dog did not bite him I hope अब तक आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हम past indefinite tense के negative sentence को बनाते हैं negative के बाद बारी आती है interrogative की again interrogative है दो टाइप की तो first step जो किया से शुरू हो और second time जो बीच में अगर sentence के बीच में कोई प्रश्णवाचक शर्द आता है तो तो अगर first type of interrogative के लिए past indefinite का जो rule है वो है did plus subject plus verb की first from then object okay for example क्या मैंने अपने पिताजी से परामर्श नहीं किया did I not consult my father तो कैसे सबसे पहले हम did लगाएंगे first subject है जो कि यह आई अगर कभी इस सब इन examples में not आ जाएंगे क्योंकि not आ सकता है ऐसा जरूरी नहीं है कि interrogative में not ना लगाएं आ भी सकता है तो हम उसे subject के बाद में और जो main verb होगी उससे पहले लगाएंगे did I not consult my father क्या तुमने वाद विवाद में भाग नहीं लिया did you not take part in debate क्या तुमने उसकी साथ जाना पसंद नहीं किया did you not like to go with him or did you not want to go with him क्या वे उससे कल नहीं मिली did she not meet him yesterday तो इस तरह से हम बनाएंगे interrogative sentence उसको past indefinite के कैसे हम सबसे पहले date लगाएंगे फिर subject फिर वर्ब की first form और object अब interrogative जो first type इसको हमने complete कर लिया जिसमें हिंदी वाद के क्या से शुरू होते हैं और इस अभी में अभी पता चल रहा है कि काम अभी अभी खत्म हुआ है या फिर काम अभी खत्म नहीं हुआ है अब देखते हैं interrogative second type question word plus date plus subject plus verb की first form और object जैसे तुमने मुझे क्यों याद किया why did you remember me why did you remember me why question word date फिर subject फिर remember first form of verb then me object तुमने अपने घर पर किसी को याद नहीं किया why did you not remember anybody at your home मैंने कल अपने कपरे नहीं दोए मैंने कल अपने कपरे क्यों नहीं दोए why did I not wash my clothes yesterday why did I not wash my clothes yesterday इस तरह से हम बनाएंगे जो होता है past indefinite के second type of interrogative question word लगाओ सबसे पहले जो भी है फिर date subject verb की first form object अब present indefinite past indefinite के बाद हम पढ़ेंगे future indefinite tense it is used to express an action which is not occurred or happened yet and will occur or happen after some time in future future indefinite tense होते हैं वो यह दिनोट कर दे हैं वो यह express कर दे हैं कि जो घटना है जो अक्शन है जो इवेंट है अभी अभी भी घटनाहीं हुआ है अभी हमने उसे शुरू नहीं किया है अभी वो कारें नहीं हुआ शुरू होना लेकिन वो थोड़ी ही देर में कुछी देर बाद future में शुरू हो जाएगा कुछी देर बाद future में घटित हो जाएगा again time definite नहीं है लेकिन यह थोड़ा sense बनाता है जब sentence को पढ़ते है future indefinite tense के कि जो sentence हमें दिया हुआ है जिसमें जो घटना हो रही है जो घटना होगी वो कुछी समय बाद हो जाएगी future में थोड़ी ही समय बाद ठीके तो यह होते हैं हमारे future indefinite tense future indefinite tense की पहँचान होती है जिन हिंदी वाक्यों के अंत में गा, गी, गे आदी शब्द आएगी गे एक वर्ब के पीछे भी लगे हो सकते है जैसे वो खाएगा, वे जाएगा, वे पढ़ेगा ठीके, ऐसे शब्द आएगी तो वे टेंस future indefinite tense की होते हैं अब देखते हैं इसके affirmative sentence के rule subject plus will or shell plus verb की first from then object you may be confused कि हमने जो present indefinite affirmative के साथ auxiliary verb नहीं लगाई past indefinite में भी नहीं लगाई future indefinite में है हाँ आपको थोड़ी सी आद रखनी है will or shell, will shell जो है इसकी helping verb है, सबसे पहले subject लगादो जो है, फिर will or shell और verb की first form यहाँ पर verb की first form रहेगी ना तो कोई second form रहेगी ना यहाँ यहाँ कोच भी नहीं सिर वर्ब की first form plus object तो क्या होते हैं future indefinite test के affirmative in future tense, helping verb shell is used with i and v helping verb will is used with all others, when you are to make equipment or warn someone or emphasize something, use of will and shell is reversed, will is used with i and v and shell is used with others, in general speaking, there is hardly any difference between shell and will, we normally use will, future tense में, helping verb होती है shell और will, इन दोनों को अलग अलग तरीके से use किया जाता है जैसे shell का use हम सिर्फ first person के साथ, यानि i और v के साथ करते हैं जबकि helping verb will का use बाकि सब subject के साथ किया जाता है लेकिन जब आप कभी भी एक commitment बनाते हो या किसी को चेताव नहीं देते हो किसी चीज के बारे में emphasize करते हो तो will और shell का use एकदम उल्टा हो जाता है, एकदम reverse हो जाता है will का use करते हैं फिर हम i और v के साथ और shell का use करते हैं हम बाकि सबजेक्स के साथ आम तोर पर जब हम बोलते हैं you know speaking English तब कोई भी बहुत चोटा सा difference होता है shell और will के बीच में ठीक है जादतर हम will का use हर एक subject के साथ करते हैं जब हम बोलते हैं लेकिन अगर हमें grammatical सही बोलना है तो हमें right use of shell और will पता होना चाहिए ठीक है और कहां पर shell और will का use reverse हो जाता है जब लेकिन जब हम बोलते हैं English तो will जो है वो right flow देता है हमारी English को तो हम will का use हर एक subject के साथ कर लेते हैं For example मैं football खेलूंगा I will play football subject है I यानि first person तो इसके साथ हम लगाएंगे shell So I shall play football वह वर्तिका को अपने खिलोने देगी She will give her toys to वर्तिका Now यहाँ पर जो है subject वो है she और she आता है third person में और मैं पता है third person के साथ हम will लगाएंगे तो यहाँ पर हमने use किया है will का Next मैं आगरा जाओंगा I shall go to आगरा So this is how we made sentence of future indefinite tense Future indefinite tense में negative sentence का rule होता है subject plus will या शेल plus not plus verb first form plus object Affirmative और negative में जो change होता है जो negative sentence में वो यह होता है कि हम helping verb will shell के बाद में not का use करते हैं So for example I will not go to London नहीं जाओंगा किसी चीज़ के बारे में इंफिसाइस करना हो तो will और शेल का use reverse हो जाता है इसलिए बनेगा I will not go to London again Rita उसे जवाब नहीं देगी Rita will not respond to him So Rita will not respond to him then subject फिर helping verb not फिर वाब की first form and then object So it's interrogative first type of interrogative will और शेल plus subject plus verb की first form plus object then question mark सबसे पहले हमें लगाना है helping verb will और शेल उसके बाद subject subject के according आप will और शेल लगाईए फिर verb की first form then object इन sentences में कभी-कभी interrogative नेगेटिव भी आ जाते हैं मतलब interrogative भी हो और जो नेगेटिव भी हो तो उस टेम आपको क्या करना है कि will और शेल plus subject उसके बाद आप not लगाईए verb से पहले और subject के बाद में इस तरह आप interrogative नेगेटिव सेंटेंस बना सकते हैं Now let's look at examples क्या हम English का अख़बार पढ़ेंगे Shall we read English newspaper तो यहाँ पर सबसे पहले हमने लगाया है helping up shall क्योंकि हमारा जो subject है वो है we और जैसे कि मैंने कहा कि normally हम we के साथ shall लगाते हैं I और we के साथ So shall we read English newspaper Okay Second example क्या साथ या तरस बजे station जाएगी Will shall we leave for station at ten o'clock Will साथ या leave for station at ten o'clock सबसे पहले हमने will लगाया उसके बाद subject साथ या हमारी main verb leave क्योंकि यहाँ पर future indefinite tense है तो हमारी verb की first form ही लगेगी फिर object station and then rest of the sentence remaining at ten o'clock क्या मैं तुमारे इंतिजार करूँ Shall I wait for you again सबसे पहले शेल लगाया क्योंकि subject है I और I और we के साथ लगाते हैं हम shall So shall I wait for you question mark लगाने का ध्यान रखे अब देखते हैं interrogative second type तो interrogative second type क्या होते हैं जिन वाक्यों के मध्य में प्रश्ण वाचक शब्द आएं जैसे क्यों कब कैसे कहां ठीक है तो इसके लिए rule है question word जो वाक्य के मध्य में जो sentence के बीच में question word आई हैं उन्हें हमें सबसे पहले लिखना है ठीक है उसके बाद will और shall फिर subject इसके बाद verb की first form फिर object और question mark इसको और इच्छे से समझते हैं examples के थू सो पहला example है सच इन T20 World Cup में क्यों खेलेगा वाई विल सच इन प्लेई इन T20 World Cup sentence के बीच में आया है क्यों क्यों की English होती है वाई ठीक है वाई विल सच इन विल क्यों लगाए आप समझ गए होंगे क्योंकि हमारा जो subject है वो है third person सच इन फिर verb की first form और main verb play in T20 World Cup वे हमारी society में कब प्रवेश करेंगे when will they enter in our society कब की English होती है when so when will they will है क्योंकि third person हमारा subject है उसके बाद enter एक main verb के रूप में in our society then remaining third example हम English का अकबार क्यों पढ़ेंगे why shall we read English newspaper now third example में हमने shell का यूज कि हमारे पास subject है first person यानि we और हम first person के साथ यूज करेंगे shell का फिर है subject उसके बाद read English newspaper जो हमारा remaining है and then question mark indefinite portion पूरा हो चुका है अब देखते हैं continuous तो सबसे पहले परते हैं what is present continuous tense present continuous tense is used to express an action which is ongoing or still going on hence it is continuous like it is raining it is used to express a planned or arranged action happening in near future for example I am going to Los Angeles this weekend present continuous tense का यूज किया जाता है ये दर्शाने के लिए कि कोई action कोई कार्य अभी जारी है जैसे बारिश हो रही है it is raining तो ये अभी going on है ये going on work है continue हो रहा है अभी खतम नहीं हुआ है हाँ शुरू हो चुका है यहाँ पर भी समय definite नहीं है ठीक है हमें पता है कि ये कार्य जारी है ये कार्य शुरू हो चुका है लेकिन कब हुआ तक कब खत्म होगा ये नहीं पता सिर्फ इतना पता है present में है और जारी है present continuous tense का दूसरा use ये दर्शाने के लिए किया जाता है जब आपने कोई near future में मतलब कुछ नस्दीक भविश्य में कोई action plan कर रखा है कोई action arrange कर रखा है जो होगा कुछ ही समय बाद future में ठीक है for example I am going to Los Angeles this weekend मैं इस सब्दे की अंत में Los Angeles जा रहा हूँ इसका मतलब आपको समझ में आया कि ये future में होगा लेकिन ये action plan है ये arrange है maybe your tickets are booked your hotels are booked your flight is checked अब बस आपको जाना है ये एकदम plan action है वहाँ पर हम present continuous tense का यूज करते है present continuous tense की पहचान होती है कि इन हिंदी वाकियों के अंत में रहा है रही है रही है आदी शब्द आते हैं जैसे मैं स्कुल जा रहा हूँ वे लंदन से आ रही है यहाँ पे अंत में रहा है रही है आ रहे हैं तो ये पहँचान कराते हैं कि ये प्रेसेंट कॉंटिनियूस टेंज से बिलॉंग करते हैं अब देखते हैं इसका एफ़र्मेटिव रूल सबजेक्ट प्लस इस एम आर प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ओकर में हैं तो कैसी उस्ट करना है सबसे पहले लगाना है में सबचेक्ट इसमें helping verb होती हैं जो है is mr अब इस mr तीन तीन helping verb हैं किस के साथ केसी मेचा होगी तो मैं बता दो is को जो यूज है वो होता है सभी singular subject के साथ जो singular हो एक वचन करता के साथ M का यूज होता है सिर्फ और सिर्फ I के साथ ठीक है सिर्फ और सिर्फ I के साथ यूज होगा M का और जो R है वो होता है सभी के सभी plural subject के साथ ठीक है जो भी बहु वचन करता होते हो उनके साथ हम किसका यूज करेंगे R का So, is with singular, am with i, और are with plural subject. आगे है verb. Verb की first form के साथ लगाते हैं हम ing. उसके बाद object. For example, मैं लंदन से आ रही हूँ. I'm coming from London. वे मोबाइल से खेल रही है. She is playing with mobile. वे अपना समय व्यर्थ कवा रही हैं. They are wasting their time. Vertica को need आ रही है. Vertica is feeling sleepy. First example. I am coming from London. मैं लंदन से आ रही हूँ. subject है I. I के according हमें लगानी है helping verb. तो जैसे कि मैंने बताया I के साथ हम लगाते हैं M. फिर क्या है rule के according? Is MR के बाद क्या लगाना है? हमें verb की first form के साथ ing. So, यहाँ पर जो हमारी verb है वो है come और उसके साथ हम ing लगाएंगे coming. और फिर है हमारा object I am coming from London. वैं मोबाइल से खेल रही है. She is playing with mobile. She जो की एक singular subject है उसके साथ हमने लगाया है is. और फिर rest of the sentence playing with mobile. They are wasting their time. They plural subject है. इसलिए हमने उसके साथ R का यूज़ किया है. तो अब मुझे लगता है कि आपको पता चल गया होगा कि कहां पर हमें इसका यूज़ करना है कहां पर M का कहां पर R का. Basically R is for plural subjects. Is is for singular subject. And M is for I. ओके तो ये है इसका affirmative rule. और इसके कुछ examples साथ ही ये यूज़ कि किसके साथ is MR लगता है. affirmative के बाद देखते हैं अब negative. तो negative का rule है subject प्लस is MR प्लस not प्लस verb की first form के साथ ing प्लस object. आपने देखा difference इस MR के बाद सिर्फ हमने not का यूज़ किया है. ना तो इसमें verb की first form के साथ जो ing ये उसमें कोई चेंज़ आया है. ना ही हमारे helping verb में कोई चेंज़ है. only difference is कि helping verb के बाद और verb से पहले हमें not का यूज़ करना है. for example, पुलिस चोरों का पीछा कर रही है. पुलिस इस चेंज़ इस चेंज़ इस चेंज़ इस चेंज़ आपने किताब नहीं पढ़ रहा है. शाका इस चेंज़ इस चेंज़ इस चेंज़ इस चें़ आपने कोई चेंज़ इस चेंज़ इस का रही है. that cow is not grazing the grass. so this is how we made the negative sentence of present continuous tense negative sentence के बाद बारी आती है interrogative और interrogative में पहले पढ़ते हैं first type तो क्या से शुरू होंगे ये वाक्या और क्या से शुरू होंगे तो हम यहाँ पर किसी प्रश्नवाजिक शब्द से अब काफी लोग कह सकते हैं कि क्या से शुरू हो रहा है हम what can you सिर्फ तब ही करेंगे जब क्या sentence के जो हिंदी वाक्या उसके बीच में आई ना कि शुरूआत में अगर शुरूआत में आता है तो हम helping verb लगाएंगे auxiliary verb लगाएंगे ठीक है तो इसका rule है is mr plus subject plus verb की first form के साथ ing plus object again interrogative में भी verb के साथ कोई change नहीं है हमने सिर्फ कितना किया है subject की बाद लगाते थे हम इस mr यहां पर हमने subject की पहले लगा दिया है ठीक है और interrogative sentences में हमेशा question mark का ध्यान रखिए so तो example है क्या लड़के घर में cricket खेल रहे हैं are boys playing cricket in the house क्या आज हम पिक्निक पर नहीं जा रहे हैं are we not going on a picnic today क्या बाहर बूदाबादी हो रही है is it drizzling outside क्या कानपुर में बरसात हो रही है is it raining in कानपुर okay तो जो plural है उनके साथ हमने आर का यूज किया जैसे first example में boys यानि काफी सारे लड़के हैं तो इसलिए हमने वहाँ पर आर का यूज किया are boys playing cricket in the house and second example में भी are we not going on a picnic today or is it drizzling today ठीक है first type of interrogative के बाद देखते हैं second type of interrogative तो इसका rule है question word plus is mr plus subject plus verb की first form के साथ ing plus object then question mark तो जैसे वह इस वर्ष परिक्षा क्यों दे रहा है why is he taking the examination this year मैं लंदन कब जा रहा हूँ when am I going to London उसका पती kitchen की अग कैसे बुजा रहा है how is her husband extinguishing the kitchen fire so this is how we use second type of interrogative sentence of present continuous tense ठीक है तो सबसे पहले हमें लगाना है wh word यानि question word उसके बाद is mr फिर subject फिर verb की first form के साथ ing और फिर object अगें जब आप इसे लिखने में यूज करते हैं टेंस को तो question mark का लगाना जरूर याद रखें ठीक है this is very minor and important mistake अब देखते हैं आगे तो present continuous tense के बाद पढ़ते हैं past continuous tense जो past continuous tense होता है तो इसके शब्दों से भी इसका मतलब निकल रहा है देखिए past यानि भूत काल जो बीच चुका है continuous जो जारी है तो भूत काल में जो कार जारी था ठीक है वो होता है past continuous tense इसका यूज किया जाता है ये बताने के लिए express करने के लिए कि किसी निश्चिस समय तक past में ठीक है किसी निश्चिस समय तक कोई action continue था जारी था उसके बारे में बात करने के लिए हम past continuous tense का use करते हैं जैसे I was driving a car मैं गारी चला रहा था अब हमें ये पता है continuous में भी time definite नहीं होता लेकिन ये थोड़ा sense बनाता है कि ये काम कुछ particular time तक हो रहा था past में कुछ wishes, कुछ निश्चित समय तक हो रहा था past में ठीक है तो I was driving a car आपने कार चलाई, कुछ देर चलाई तो सही तो उस time वो कारे जा रही था ठीक है तो वहां पर हम use करेंगे past continuous tense का अब देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं इंग्लिश में इसके affirmative rule, negative rule, interrogative rule और साथ ही इसमें कौन कौन सी helping verb use होती है जैसे कि मैंने पहली बता दिया था कि continuous tense कोई भी हो वब की first form के साथ ing तो लगे ही अगर बात करें past continuous tense की तो इनकी पहँचान के लिए हिंदी वख्यों के अंत में रहा था रहे थे रही थी आदी शब्द आते हैं तो किसी भी वाक्य में रहा था रही थी रही थी ऐसे आदी शब्द आएं तो वो past continuous tense से बिलॉंग करते हैं जैसे मैं स्कुल जा रहा था वैं लंदन से आ रही थी ऐसे वाक्य पास्ट continuous के होते हैं वैल इसका affirmative rule है subject प्लस वाजिय वर प्लस वर्ब की first form के साथ ing प्लस object सबसे पहले लगाना है हमें subject उसके बाद है हमारी helping वाज या फिर वर वाज लगाएंगे हम singular subject के साथ और वर लगाएंगे हम plural subject के साथ इसमें हमें कोई तीन helping वर्ब नहीं है इसमें सिर्फ दोएं तो वाज लगानी है singular subject के साथ तो वर्ड लगानी है प्लूरल सब्जेक के साथ यूज होगा वर्ड की फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एंजी का और उसके बाद लगाना है अबजेक्ट और जो भी रिमेनिंग हो सेंटेंस का ठीक है जैसे मैं उस पर हस रहा था I was laughing at him हम बैठक के बारे में चर्चा कर रहे थे वे ग्रहकारी कर रहे थे तो इस तरह से हम इसके एक्जेंपल्स बनाते हैं पहला एक्जेंपल है I was laughing at him मैं इस पर हस रहा था वैसे अब आप कह सकते हैं कि I तो अभी हमने सुना था plural subject होता है मैं बता देना चाहती हूँ कि I का जो यूज होता है वो present tense में होता है as a plural लेकिन past tense में उसका यूज होता है as a singular subject ओकी We were discussing about meeting We We plural है इसके साथ हमने work का यूज किया है फिर discuss एक verb की first form है जिसके साथ हमने लगा दिया ing ये होगिया discussing और फिर rest about meeting वे ग्रे कार कर रहे थे they were doing homework तो ये है इसका affirmative rule और examples अब देखते हैं negative rules and examples ये हैं past continuous tense का negative rule subject plus was, was, was not plus verb की first form ing और उसके बाद object तो subject लगाना है सबसे पहले उसके बाद was या were words, word के बाद लगाना है हमें not और उसके बाद verb की first form के साथ ing plus object I want to say की continuous tense में चाहे वो कोई भी tense का example हो sentence का affirmative हो negative हो या फिर interrogative हो verb की first form के साथ ing ही रहती है ये change नहीं होती अब देखते हैं example हम उसके साथ नहीं लड़ रहे थे we were not fighting with him वे स्कूल नहीं जा रही थी she was not going to school वे समय बरबाद नहीं कर रहे थे they were not wasting time okay this is how we use negative sentence of past continuous tense ठीक है तो सबसे पहले example है we we के साथ हमने work का यूज किया फिर not second में she है see के साथ हमने was का यूज किया फिर not और third example में भी plural subject है they तो they के साथ हमने यूज किया work का फिर not and then remaining of the sentence negative के बादबारी आती है interrogative की तो this is first type of interrogative इसका rule है was word plus subject plus verb की first form के साथ ing then object and question mark अगर यहाँ पर interrogative negative हो तो क्या करना है subject के बाद और verb से पहले हमें not लगा देना है that's it यह बन जाएगा हमारा interrogative negative ठीक है तो examples है क्या विद्धियारती स्कुल में प्रात्ना बोल रहे थे क्या विद्धियारती स्कुल में पुस्तक पढ़ रहे थे वर दे स्टूडेंस रीडिंग बुक्स क्या वे लड़का बाइक में से पेट्रॉल चुरा रहा था वास देट बोई स्टीलिंग पेट्रॉल फ्रॉम बाइक ठीक है तो सबसे पहले हमें वास वर से शुरुआत करनी है क्योंकि सेंटेंस शुरू हुए है क्या से वास वर आपको कैसे लगाना है सबजेक पे डिपेंड रहना है और बाकी बिलकुल वही सीकुएंस है सेंटेंस बनाने का फर्स टाइप अफ इंटेरोगेटिफ सेंटेंस के बाद देखते हैं सेकंड टाइप अफ इंटेरोगेटिफ सेंटेंस ठीक है तो मैंने क्या बताया है कि सेकंड टाइप में क्या होता है सिर्फ आपको देखना होता है कि sentence के बीच में कोई question word आ रहा है या नहीं और आपको find out करना है कि वो sentence है वो किस tense का है ठीक है तो इसके लिए rule है question word plus was word plus subject फिर हमारे पास है verb की first form के साथ ing और फिर object then question mark तो इसके example है बाहर बूंदा बादी कब हो रही थी when was it drizzling outside कुटे रात को गली में क्यों भौक रहे थे why were dogs barking in the street at night भीड में भीड एक आदमी को क्यों पीट रही थी why was the mob beating a man ठीक है तो क्या करना है हमें second type of interrogative में question word हमें पहले लिखते ने और फिर जो first type of interrogative करूले वही follow करना है was word फिर subject फिर verb की first form के साथ आई एंजी फिर object ठीक है इस तरह से हम बना लेंगे question word जो interrogative second type of past continuous tense अब past continuous tense के बाद देखते हैं हमारा future continuous tense future continuous tense it is used to express an ongoing or continued action in future तो future continuous tense का use क्या होता है यह होता है एक बताने के लिए कि कोई कम जारी रहेगा कोई कम continue रहेगा future में जैसे he will be distributing sweets in temple tomorrow at 12 o'clock वहे कल 12 बजे मंदिर में मिठाईयां बांट रहा होगा अब यहाँ पर time definite नहीं है लेकिन यह पता चलता है कि यह काम कुछ time के लिए future में continue रहेगा कुछी time के लिए लेकिन future में वो काम जारी रहेगा वहाँ पर use करते हैं future continuous tense का अगें आपको यहाँ पर एक बत और ध्यान रखनी है कि हमने यहाँ पर यूज किया at 12 o'clock तो यहाँ पर आपको at 12 o'clock ही रखना है पुस सेंस या फिर 4 का use बिल्कुल भी नहीं करना क्योंकि यह फिर future perfect continuous tense हो जाएगा जिसके बारे में हम आगे पर future continuous tense की पहँचान कैसे होती है तो जिन हिंदी वाक्यों के अंत में रहा होगा रही होगी रहे होगे आदी शब्द आते हैं वो पहँचान कराते हैं future continuous tense की लेकिन इन वाक्यों में अगर समय दिया भी हो तो समय के बाद say नहीं दिया होता जैसे वे सुबह से पर रही होगी वे दुफैर से गार रहा होगा क्योंकि जब भी हमें time की बाद say दे रखा हो तो फिर वो future perfect continuous tense में बदल जाएगा क्योंकि future perfect continuous tense भी रहा होगा रही होगी ये वाक्यों के अंत में आते हैं और अगर time की बाद आपने say लगा दिया तो मतलब ये future continuous tense का नहीं है ठीके आप बोल सकते हो वे सुबह खाना बना रही होगी लेकिन समय के बाद सुबह say नहीं लगा सकते I hope now you understand अभी के लिए देखते हैं affirmative rule तो affirmative rule है subject plus will your shell plus we plus verb की first form के साथ ing plus object for example हम रविवार को टीवी देख रहे होंगे we shall be watching टीवी on Sunday अब यहाँ पर आप पूछेंगे कि हमने shall be का यूस क्यों किया है तो मैं पहले ही बता चुकियों कि will be का यूस होता है बाकी सब subject के साथ सिर्फ जो हमारा होता है first person के subject के छोड़के बाकी सबी subject के साथ हम will का यूस करते है यहाँ पर भी वही रूले will be का यूस होगा second person, third person और सबी subject के साथ सिर्फ first person के subject I और V को छोड़के जिसके साथ हम shall का यूस करते है we shall be watching TV on Sunday वे उस मैदान में football खेल रहे होंगे they will be playing football in that field वे हमें पढ़ा रहे होंगे he will be teaching us ठीक है तो इस तरह से कैसी उस करना I hope you understand अब आते हैं negative पर subject प्लस will ये शेल प्लस not प्लस be प्लस verb की first form के साथ ing और फिर object ठीक है तो यहाँ पर क्या फरक है will shall और जो be है उसके बीच में हमने not का use किया है कि subject लगाना है फिर will be will ये शेल ठीक है पर will be shall be not का use हम नहीं करेंगे जात तर हमने अभी तक ऐसे किया था helping verb के बाद लगा देते थे हम not लेकिन यहाँ पर हमें थोड़ा सा लग करना है कि will not be का use करना और फिर shall not be का depending on your subject लेकिन शेल भी और विल भी को हम साथ में नहीं लिखेंगे will not be या फिर shall not be for example परिक्षा की दिनों में आप सो नहीं रहे होंगे you will not be sleeping during examination days where football नहीं खेल रहे होंगे we will not be playing football where football नहीं खेल रहा होगा Sam Biven लेक नहीं पढ़ रहा होगा Sam will not be reading different or various articles so now interrogative first type जिसका rule है will या शेल plus subject plus be plus verb की first form plus ing and then object तो इसकी example है क्या सैकडो बिकारी सडक के किनारे सो रहे होंगे will hundreds of beggars be sleeping at roadside आपको मैं आप एक बात बता देना चाहते हूँ जैसे हम negative में will be को और shall be को साथ में नहीं लिखते वैसे हम interrogative में भी will be या shall be को साथ नहीं लिखते सबसे पहले हम लिखेंगे will ya shall फिर subject उसके बाद यूज होगा बी का अगर यहाँ पर कभी interrogative negative हो तो हमें subject के बाद में और बी से पहले not का यूज करना है क्या साव्या समय समय पर अरिन से नहीं मिलती रही होगी यह है interrogative negative sentence देखते हैं इसे English में कैसे translate करते हैं विल साव्या not be meeting अरिन off and on ठीक है यहाँ पर हमने subject जो है साव्या उसके बाद हमने not का यूज किया उसके बाद में हमने फिर be का यूज किया है क्या तुम्हारा पाल तो कुटा रात में भूख रहा होगा विल यूर पैट टॉग बी बार्किंग अथ नाइट तो यह था interrogative first type अब देख लेते हैं interrogative second type question word प्लस विल या शेल प्लस subject उसके बाद verb की first form के साथ ing फिर object यह वो sentences हैं जिनके बीच में जैसे हिंदी वाकियों के मद्दे में कोई प्रश्ण वाज़क शब्द आ जाए यह वो वादे second type of interrogative है ठीक है जैसे आप बेमार क्यों महसूस कर रहे होंगे why shall you be feeling sick मैं कल इस समय पर क्यों नहीं पढ़ रहा होंगा why shall I not be starting at this time tomorrow where library में कैसे जा रहे होंगे how will he be going to the library तो यह थी कुछ interrogative second type के example future continuous tense के अब पढ़ते हैं present perfect tense के बारे में well the present perfect tense is a verb tense used to express action that occurred at non-specific time the present perfect tense is also used to express actions that started in the past but continue to the present जो present perfect tense होते हैं वो यह show करते हैं यह use करने के लिए होते हैं कि जो कोई action था वो past में start हुआ था पास्ट में घटित हुआ था लेकिन एक indefinite time है कोई definite time नहीं है और जो action past में start हुआ था वो अभी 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 जस्ट अभी present में खत्म हुआ है complete हुआ है वो होते हैं हमारे present perfect tense तो देखते हैं इनके rules, examples so first one we have affirmative so affirmative का rule देखते हैं क्या है subject फिर has या have फिर verb की third form फिर object कोई भी perfect tense हो verb की हमेशा third form ही लगेगी और present perfect है इसलिए हम has, have का use करेंगे has लगेगा singular subject के साथ और have लगेगा plural subject के साथ for example, she has lived here all her life वे यहाँ अपनी पूरी जिंदगी रह चुकी है they have written three letters already वे तीन पत्र पहले ही लिख चुके हैं I have worked here since I graduated school मैं यहाँ काम कर चुका हूँ जब मैं इसको से graduate हुआ था he has finished his homework वे अपना ग्रह कार्य पूरा कर चुका है यह थे इसकी affirmative अब देखते हैं negative negative का rule है subject plus has यह have plus not वर्व की third form फिर object again negative है इसलिए वर्व की third form पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा और helping of has यह have के बाद हमें not का यूज कर देना है for example I have not eaten at that restaurant in a long time Jim has not worked on Friday since he joined the company My friends have not ever gone to France I have not forgiven you अगर बात करें वहीं interrogative first type की तो rule है has यह have plus subject plus not फिर वर्व की third form फिर object and then question mark तो जैसे जो वाकी क्या से शुरू होंगे वो होंगे हमारी first type of interrogative for example have you not made a noise क्या तुम शूर नहीं मचा चुके हो have the police caught the thief क्या पुलिस चूर को पकड़ चुकी है have you called the doctor क्या तुम डॉक्टर को बुला चुके हो have you not heard the news क्या तुमने news को नहीं सुन चुके हो या क्या तुमने news नहीं सुनी है तो ये हैं हमारे present perfect tense की interrogative और जैसे की अभी तक आपको पता चल गया हो कि इन सबी वाक्यों के अंत में चुका है चुकी है आते हैं after first type of interrogative we have interrogative second type जिसका rule है question word उसके बाद has have फिर subject फिर verb की third form फिर object and then question mark for example where have I left my shoes where has he gone already where have you left your phone and why has he cleaned your room अब बारी है past perfect tense की well the past perfect refers to a time earlier than before now and it is used to make it clear that one event happened before another in the past it does not matter which event is mentioned first the tense makes it clear which one हमेशा tense clear बनाता है ठीक है तो ये है हमारा past perfect tense इसकी पहँचान होती है जिन हिंदी वाकियों की अंत में चुका था चुकी थी चुके थे आदी शब्द आते हैं तो देखते हैं इसका affirmative rule जो है subject प्लस head प्लस verb की third form प्लस object तो यहां पर सिफ एक helping verb है head और जैसे की मैंने बताया वर्ब की third form हर एक perfect tense के साथ लगनी है I had played with a ball मैं बॉल के साथ खेल चुका था He had consumed a lot of alcohol वह बहुत जादा शराब पी चुका था I had gone home मैं घर जा चुका था I had lost my camera मैं अपना camera खो चुका था तो यह हैं इसकी affirmative examples और इसके rule affirmative के बाद हमारे पास आता है इसका negative तो देखते हैं इसका negative rule क्या है We have subject उसके बाद head not फिर वर्व की third form फिर object चलो बना के देखते हैं इससे The player's subject है had not lost her before the match finished Krish had not completed the assignment before he went to school Now look at the second and first example इन दोनों में दो कारे दो action हमें mention किये गए हैं जैसे second वाले में Krish ने अपना assignment complete नहीं किया था school जाने से पहले मतलब उसने पहले अपना assignment finish नहीं किया school जाने से interrogative interrogative first type का rule है had plus subject plus verb की third form उसके बाद object and question mark for example had we gone to work क्या हम काम पर जा चुके थे had we slept late on saturday क्या हम शनीवार को देर से सो चुके थे या देर से सुए थे had we seen a movie क्या हमने movie देखी थी या देख चुके थे बात वही है had we swam on Sunday क्या हम रविवार को तेर चुके थे ठीके या क्या हम रविवार को तेरे थे ये हैं इंटेरोगेटिव फर्स टाइप अब देखते हैं इंटेरोगेटिव सेकिन टाइप तो इंटेरोगेटिव सेकिन टाइप ये है question word प्लस head उसके बाद subject फिर word की third form फिर object and question mark For example Why had she gone to market? वहें बाजार क्यों गई थी? Why had they sold their house? उन्होंने अपना मकान क्यों बेचा था? Why had he gone to the doctor? वहें डॉक्टर की पास क्यों गया था? Why had she visited her grandparents? वहें अपने दादा दादी यानि ग्रेंट पेरेंट से मिलने क्यों गई थी? अब बार यह perfect के last tense future perfect tense The future perfect is a verb tense used for action that will be completed before some other point in the future जो future perfect tense होते हैं वो ये show करते हैं कि जो घटना होगी वो future में एक point से पहले complete हो चुकी होगी मतलब एक time दिया होगा उससे पहले वो complete हो चुकी होगी अगर इसके affirmative rules की बात करें तो rule है subject फिर will शेयर या फिर शेयल है फिर third form of verb फिर object सबसे पहले subject लगाओ फिर helping verb will have या शेयल है उसके बाद third form of verb फिर object for example I will have finished this book मैं यहे पुस्तक खत्म कर चुका होगा यू विल हेव स्टड़ी द इंग्लिश टेंसे तुम इंग्लिश टेंसे पर चुके होगे she will have cooked dinner वे खाना पका चुकी होगी he will have arrived वे पहुँच चुका होगा अब आती है बारी negative की तो negative rule है subject उसके बाद will या शेयल फिर not उसके बाद have फिर verb की third form फिर object for example I shall not have studied hard for exam मैं अपनी परिक्षा के लिए ज्यादा पढ़ाई नहीं कर चुका होगा you will not have gone to work तुम काम पर नहीं जा चुके होगे they will not have slept at 11 p.m वे ग्यारे बजे तक नहीं सो चुके होगे ram will not have watched a movie ram एक movie या एक film नहीं देख चुका होगा interrogative first type जिसका rule है will you a shell plus subject फिर not फिर have फिर third form of a फिर object for example shall I have studied hard for my exam वही एक्सेंपल है बस इनका थोड़ा formation change है will you have gone to work will they have slept at 11 p.m or will ram have watched a movie अगर बात करें हम second type की तो rule है question word plus will you a shell उसके बाद subject फिर not फिर have उसके बाद third form of a plus object and question mark अगर एक्सेंपल्स की बात करें तो सबसे पहले हमें question word यूज़ करना है नौज़ नsी खें दो जायसे इसल्टेट थे, आज़ करना है वो एक्सेंपल्स की अगर ग्रियु जाय जाय दे शुकी यूज़ के वाग्यारजय तो यह थे इसके बात करेंख फिक्छेंपल्स। मृज tahun, यह थे उसके Present Perfect Continuous Tense and it is used to express an action which has started in past, still continuing and not completed so far. It is used to express a continued or ongoing action that started in past and is continued till now. The present perfect continuous tense is expressed that the action started in past and is not completed yet. It is used to express a continued or ongoing action. It is used to express an action which has started in past and is continued. It has been drizzling outside since morning. Now you will see that we have used since morning. So what rules are the rules? We will now read it. Well, this is the definition of present perfect continuous tense. Use of four and five words. In the present perfect continuous tense and all perfect continuous tense, we use four and since. So what since is used when time mentioned in the sentence is certain and used when there is given point of time. since, since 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 का yunz हम करते हैं जब एक sentence वे जो time दिया हुआ है वो निश्डेत हो. दिया हुआ हो कि कोई काम कोई action कब स्टार्ट हुआ था. पॉइंट अफ टाइम दिया हो. जैसे since two o'clock दो बज़े से. Since morning सुबह से. जैसे मैं दो बज़े से खेल रहा हूँ. मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ इन दोनों टेंसे में हमें ये टाइम दिया हुआ है कि कोई एक्शन आपने कब शुरू किया था 4 का यूस किया जाता है जब सेंटेंस में जो टाइम मेंशन किया हो वो अनिश्चित हो या फिर हमें टाइम की एक क्यूरेशन दी गई हो ठीक है अंतराल दिया गया हो कि जो एक्शन था वो कितने समय तक जारी था कितने समय तक वो घटेट हुआ जैसे फर टू वीक्स दो सब्तों से फर त्री आर्स तीन घंटे से तुम तीन घंटे से ड्राइविंग कर रहे हो तो ठीक है यहाँ पर यह टाइम नहीं दिया हुआ है कि तुम कब से कर रहे हो लेकिन कब तक ही आपने तीन घंटे तक जारी रहे अब देखते हैं प्रेजिन पर्फेक्ट कॉंटिनियस टेंस का एफ़रमेटिव रूल रूल है सबजेक्ट पलस है और गल्स बीन पलस वर्ब की फर्स्थ फॉरम पलस आई अउघ अपजडेक्ट और फॉर और सिंस टाइमं पलस रिमेंग और ते सेंटेंस अब आप जैसे देख रहे हो कि इनकी पहचान यही है कि इन टैंस के अन्त में रहा हूं रहे हैं या फिर रहे हैं आता है और साथ में समय दिया हो लेकिन हम यूज़ कर रहे हैं इसकी helping verb has been और have been क्योंकि जादतर हमने पढ़ा की रहा हूं रही हूं के साथ तो is MR का यूज़ होता है आप एक बार इस tense के नेम को देखिए present perfect continuous tense present जो present में है जो वर्तमान में है perfect के लिए हमने इसके साथ has, has का, have का यूज़ किया है और continuous मतलब जो अभी भी जारिया खतम नहीं हुआ है रहा है रही है ठीक है इन में तीन tenses का mix up है present perfect continuous तो इस तरह से हमने इसका यूज़ किया है और अब देखतें इसके कुछ examples मैं तीन बज़े से इस किताब का अध्यन कर रहा हूँ I have been studying this book since 3 o'clock ठीक है तो यहां पर point of time दे रखा है कि कब से कर रहा हूँ कब से मैंने इसका अध्यन करना शुरू किया तो इसले हमने since का यूज़ किया है नमबर सेकेंड आई है इसलिए हमने have been का यूज़ किया है और वब की first form के साथ ing क्योंकि यह continuous है present perfect continuous remember नेक्स्ट है वे पिछले सब्ता से सरकार की अलोचना कर रही है शी हैस बिन क्रिटिसाइजिंग दे गर्मेंट सिंस लास्ट वीक शनाया दो घंटे से गारी चला रही है शनाया has been driving for two hours शनाया has been driving for two hours तो इस तरह से हम बनाते हैं affirmative tense sentence present perfect continuous tense के लिए negative rule for present perfect continuous tense तो negative जो rule है present perfect continuous tense के लिए वो है subject उसके बाद has या have plus not plus been फिर वर्व की first form के साथ ing उसके बाद object plus four या since plus time और फिर rest of the sentence तो सबसे पहले हमें लगाना है subject उसके बाद has या have फिर not फिर been sentence बिलकुल वही है यहां पर बस helping वर्व जो has been था have been था उसको हमें has not been और have not been में चेंज कर देना है जैसे वर्टिका सुबह से नहीं खेल रही है वर्टिका has not been playing since morning अंकल अपने बेटे के जन्म से दिली में नहीं रह रही है अंकल has not been living in Delhi since the birth of his son रात से वर्शा नहीं हो रही है तो इस तरह से यूज किया है हमने negative sentences में हमने सिर्फ change क्या किया है has not been और have not been का चेंज हुआ है बाकी वही रूल है negative के बाद आती है interrogative की बारी so first type of interrogative जो रूल है वो है has या have फिर subject उसके बाद been फिर verb की first form के साथ ing फिर object फिर four या since plus time ये वही वाक्य होते हैं जो क्या से शुरू होते हैं तो सबसे पहले क्या से अगर वो वाक्य शुरू हो रहे हैं तो आपको has have सबसे पहले लगाना है subject की according क्योंकि has होता है singular subjects के लिए have होता है वो होता है plural subjects के लिए फिर subject के बाद हमें लगाना है bean अगर यहां पर interrogative negative आ जाता है तो subject के बाद और bean से पहले उसका यूज कर सकते हैं उसके बाद verb की first form यानि base form के साथ ing लगानी है फिर object फिर four year sense four लगाना है जब हमें time की duration दे रखी हो जब हमें time का antral दे रखा हो और sense का यूज करना है जब हमें point of time दे रखा हो मतलब जब कोई कारे शुरू हुआ हो उसका time दे रखा हो तो हम four year sense लगाएंगे और फिर given time जो भी है for example क्या मैं एक घंटे से अपना समय व्यर्थ कर रहा हूँ have I been wasting my time for an hour तो सबसे पहले ही हाँ पर कौन सा subject है I तो I के हिसाब से हमने शुरूआत किया है वाक्य की have लगा कर have I been okay have subject plus been पर जो हमारी main verb है waste और उसके साथ हमने लगाई है ing wasting my time for an hour एक घंटे से मतलब ये नहीं दे रखा है कि कितने घंटे से शुरू किया मतलब कौन कितने बज़े शुरू किया लेकिन ये दे रखा है कि कितना duration हो गया आपको समय व्यर्थ करते हुए इसलिए हमने four का use किया second example क्या वह भुपाल मैं 5 सालों से रह रहा है has he been living in भुपाल for five years okay इसको भी हमने formula के according बनाया है क्या उसे रविवार से बुखार आ रहा है has he been suffering from fever since yesterday since Sunday तो हमने अपे since का use क्यों किया क्योंकि हमें समय दे रखा कि कितने टाइम पहले से मतलब जब बुखार शुरू हुआ रविवार से point of time दे रखा है इसलिए हमने since का use किया अब आती है बारी past perfect continuous tense की well it is used to express a continued or ongoing action that started in past and is continued until some time in past there will always a time reference like for a few days, for 10 months, for 2 years, since Wednesday, since 2011, since January EDC तो past perfect continuous tense क्या होता है इनका use किया जाता है ये बताने के लिए कि कोई past में कोई action था जो कुछ समय तक जारी रहा कुछ समय तक ongoing रहा और साथ में वो उसके साथ समय भी represent था समय भी दे रखा था time reference भी था जैसे कुछ दिनों से, 10 महिनों से, 2 सालों से बुद्वार से, 2011 से तो ये होते हैं हमारे past perfect continuous tense for example I had been learning English in this school for 20 days मैं 20 दिनों से इस स्कूल में English पढ़ रहा था ठीक है? 20 दिनों से तो क्या है? ये साफ साफ पता चल रहा है कि कोई action था कोई कार्य हम कर रहे थे past में जो कुछ समय तक continue रहा था कुछ समय तक जारी रहा था और साथ ही में उसके साथ हमें time reference भी दिया गया था 20 दिनों से तो ये है past perfect continuous tense अब past perfect continuous tense की पहँचान है कि जिन हिंदी वाकियों की अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आदी शब्द आएं और साथ ही समय भी दिया हो वो tense होते हैं हमारे past perfect continuous tense के चलिए अब देखते हैं इसके affirmative rule जो है subject plus head plus been plus verb की first form के साथ ing plus object उसके बाद four ये since फिर जो given time है वो और फिर rest of the sentence अगर कुछ remaining भी है तो जैसे वो पिछले एक घंटे से बात कर रहे थे they had been talking for the last hour सबसे पहले हमने लगाया है subject वो यानि they फिर हमें यहाँ पर confused होने वाली कोई बात नहीं रहती है क्योंकि helping verb सिफ एक होती है had been तो आपको बिलकुल भी confused होने की जरुरत नहीं है कि singular के साथ क्या लगेगा or plural के साथ क्या लगेगा so हमने लगाया they had been for verb की first form talk उसके साथ ing talking and then हमें क्या दे रखा है duration दे रखी है पिछले एक घंटे से यानि एक duration है हमें नहीं पता की दो बज़े से तीन बज़े से लेकिन एक घंटे से इसलिए हमने four का यूज किया next मैं January से काफी कमाई कर रहा था I had been earning enough since January यहां पर हमें दे रखा है point of time तो इसलिए हम यहां पर since January का यूज करेंगे I hope अब आप affirmative का यूज समझ के होंगे तो देखते हैं negative negative में क्या होगा जैसी present perfect continuous tense में हमने किया था कोई changes नहीं था सिर्फ helping verb के बीच में change था हमने has not been और have not been कर दिया था यहां पर भी हम करेंगे had not been बाकी सब वही रहेगा remain same subject plus had not been plus verb की first form फिर ing उसके बाग object और फिर four years since depends आपको क्या दे रखा है फिर given time जैसे मैं जनवरी से काफी कमाई नहीं कर रहा था I had not been earning enough since January I had not been earning enough वह पिछले दो तिन दिनों से office नहीं जा रही थी She had not been going to office for last two-three days अब आपको पता चल गया होगा कि हमने four का use क्यों किया क्योंकि हमें एक duration दे रखी है शांतूर मेरे जवाब कर इंतजार एक जनवरी से कर रहा था शांतूर had been waiting for my reply since first January negative के बाद बारी आती है interrogative की and this is first type of interrogative जो क्या से शुरू होते हैं वाकिया head प्लस subject प्लस been प्लस verb की first form उसके बाद ing फिर object और फिर four या since फिर given time और देन question mark क्या पिछले दो महीने से वही किताब लिख रही थी has she been writing a book for the last two months तो sentence क्या से शुरू हुआ है इसलिए हम इसकी शुरूात करेंगे head से had she been writing a book for the last two months और यहां पर हमें एक duration दी रखी है दो महीनों से तो हमने four का use किया है second example क्या बच्चे शाम से टेलिविजन देख रहे थी had boys been watching टेलिविजन since evening क्या ट्रेन पांच घंटे से चल रही थी had the train been running for five hours ठीक है तो इस तरह से हम बनाएंगे interrogative sentences past perfect continuous tense के हमारा जो second example है क्या लड़के या बच्चे शाम से टेलिविजन देख रहे थे तो हमने सबसे पहले head लगाया फिर subject boys उसकी बाद been फिर watching television since evening क्योंकि हमें point of time दे रखा है ऐसे ही हमें third example में लेकिन वहाँ पर हमें period of time दे रखा है अब देखते हैं second type of interrogative इसका rule है question word plus head plus subject plus bean plus verb की first form के साथ ing plus object फिर four year since plus time उसके बाद जो भी remaining sentence का फिर question mark तो जैसे मैंने कहा कि second type of interrogative जब भी मैं कहूं इसका मतलब होता है उन sentences से जो हिंदी वाक्यों के मद्धे में प्रश्ण वाज़क शब्द आएं तो पहला हमारा example है वह पिछले दो तिन दिनों से office क्यों नहीं जा रही थी Why had she not been going to office for last two-three days अब यहां पर अगर not आ जाए जैसे first example में आया है तो हम उसे subject के बाद और बीन से पहले लगाएंगे Second example Second example Shantur मेरे जवाब का इंतजार एक जनवरी से क्यों कर रहा था Why had Shantur been waiting for my reply since first January तुम उस कार को पिछले तीन घंटे से कहां चला रहे थे Where had you been driving that car for the last three hours तो हमारा third example में जो प्रश्ण वाचक शब्द है वो है कहां जिसकी English होती है where Where had you been driving that car यह rules के according बना लेना है और फिर जो हमें duration दे रखी है वो है for the last three hours अब बारी आती है हमारी future perfect continuous tense की and this is the 12th tense and the last one Well future perfect tense is used to express a continued or ongoing action that will commence at a fixed time or in future and will continue for some time in future जो future perfect continuous tense होता है यह क्या होता है future यानि भविश्य में perfect जो कुछ समय भविश्य में start रहेगा और continuous जो काफी समय तक जारी भी रहेगा यानि future में होने वाला कोई कारे कोई action जो किसी fix time तक जारी रहेगा वो होगा हमारा future perfect continuous tense पहँचान होती है जिन हिंदी वाकियों की अंत में रहा होगा रही होगी रहे होंगे आते हैं और साथ ही समय भी दिया होता है ठीक है अब आगे देखते हैं इसका affirmative rule subject प्लस will your shell प्लस have been प्लस verb की first form then ing प्लस object और फिर four year since प्लस time उसके बाद remaining अब आप सोच रहे होंगे कि अभी तक जो हमने perfect continuous tense पढ़े present के past के उसमें helping verb थी has been, have been या had been लेकि यहां पर है will have been, shall have been ऐसा क्यों क्योंकि सबसे पहले जो हमारा future का tense है वो है will your shell उसकी helping verb वही होती है फिर perfect से लगाया है हमने have और as a perfect continuous tense पूरा मिला के हो जाता है will have been और shall have been फिर हमें लगानी है verb की first form के साथ ing उसके बाद object फिर four year since depend करता है की वेकार या point of time से define है या फिर duration of time से और फिर जो given time है उसको लिखते ना है जिस्ते हैं इसे examples के through पहला example sweetie उस college में तीन साल से पढ़ा रही होगी सबसे पहले हम इसे कैसे बनाएंगे English translate कैसे करेंगे सबसे पहले लेंगे हम subject जैसे हमारे rule में दिखाया गया है sweetie है जो की फिर subject की according हमें चूज करना है will have been या shall have been तो यह third person है इसलिए हम choose करेंगे will have been फिर इसमें main verb क्या है पढ़ाना और main verb के साथ लगानी है हमें ing so it's been teaching sweetie will have been teaching फिर object in that college और फिर क्या समय दे रखा है तीन साल से मतलब हमें duration दे रखी है तो हम लगाएंगे for three hours sweetie will have been teaching in that college for three years second example राजन जन्वरी से बैडमिन्टन खेल रहा होगा राजन विल है बैडमिन्टन से जैन्वरी यहां पर भी वही रूल अपलाई हुआ है सबसे पहले subject जो है राजन फिर उसके according will have been फिर प्लेंग बैडमिन्टन से जैन्वरी difference यहां पर है कि यहां पर हमने sense का use कि आई क्योंकि यहां पर हमें जब कारे शुरू हुआ था उसका समय दे रखा है point of time affirmative के बाद बारी आती है negative की तो इसका rule है subject प्लस विल और शेल नाट हैव बीन उसके बाद वर्ब की फिरस्ट फॉर्म फिर आई एंजी आपचेक्ट और फोरिया सेंस फिर टाइम जो भी है अब यहां पर यह है कि हम यहां पर विल हैव नाट बीन नहीं कर सकते नहीं कर सकते negative में हमेशा होगा विल नाट हैव बीन शेल नाट हैव बीन ठीक है जैसे example है हमारे पास मदू तीन हफते से बिजली दफतर के चकर नहीं लगा रही होगी सबसे पहले लिखेंगे हम subject जो की है मदू फिर मदू के according helping verb क्या होगी will not have been going to electricity office for three weeks four का क्यों use लगाया यह आपको बखू भी पता है क्योंकि हमें यहाँ पर period of time duration of time दी गई है second example बच्चे टैडी बियर के इर्द गिर्द दो घंटे से नहीं मन रहे होंगे children will not have been hiring around teddy bear for two hours यहां पर भी वही रूल फॉलो हुआ है subject फिर will not have been फिर verb की first form के साथ ing object और फिर जो हमें four year sense लगा कि जो given time है उसका use कर देना है here we have completed negative sentence अब बारिये interrogative की तो interrogative का rule है first type of interrogative जब क्या से शुरू हो वाक्या will shall plus subject plus have been plus verb की first form उसके बाद ing फिर object फिर four year sense for given time and then question mark हमें लगाना है वो must है ठीके तो subject से पहले हमें क्या लगाना है will या shall और subject के बाद हमें लगा देना है have been फिर verb की first form ing फिर object फिर four year sense फिर time जैसे क्या स्वाती तीन घंटे से काम कर रही होगी will शुरू हमें वर्किंग फिर त्री आर्स क्या हीना जुलाई से घर से काम नहीं कर रही होगी will हीना not have been working from home since जुलाई पहला वाक्या हमने कैसे बनाया क्या स्वाती तो क्या से वाक्या शुरू हो रहा है मतलब interrogative है फिर्स टाइप है तो स्वाती क्या है third person उसके according हमने लगा दिया will स्वाती have been फिर वर्क और उसके साथ हमें लगानी है ing तो यह हो गया working for three hours ऐसे ही second example will हिना not have been working from home since जुलाई यहाँ पर not है यह interrogative negative है इसलिए हमें subject के बाद और have been के पहले लगाना है not का use interrogative first type के बाद बारी आती है interrogative second type जो है question word plus will ya shall उसके बाद subject फिर have been उसके बाद verb की first form के साथ ing फिर object फिर four year sense plus time and then question mark सबसे पहले हमें लगाना है question word वो प्रश्न वाचिक शब्द जो वाकी के माद्ध में आया है फिर will ya shall subject according फिर subject के बाद हमें लगाना है have been फिर verb की first form के साथ ing plus object फिर four year sense or given time for example गीता साम से सारा काम क्यों कर रही होगी why will गीता have been doing all the work since evening प्रश्न वाचिक शब्द है क्यों जिसकी English होती है why तो why आगया हमारे question word फिर गीता है और इसके according हमें लगाना होगा will why will गीता have been doing all the work since evening मुंबई में 20 घंडे से बरसत क्यों नहीं हो रही होगी why will it not have been raining for 20 hours in मुंबई तो यहां पर भी सबसे पहले question word लगाया why will it not have been raining तो not have again interrogative negative sentence है तो हम it के बाद यानि subject के बाद have been से पहले not के use करेंगे और फिर rest raining for 20 hours in मुंबई well this is the end of the video if you like then hit the like button and subscribe my channel for more informative and interesting video like this